और दोस्तों बताओ, सब मज़े में? एग्ज़ाम उग्ज़ाम सब ख़त्म हो गया? वैसे भाई कुछ भी कहो, एग्ज़ाम देने के बाद ना ज़िंदगी में चार चांद लग जाते हैं, आराम ही आराम करना पड़ता है। लेकिन यार एग्ज़ाम के एक दो महीने भी नहीं बीतते, फिर वही हाल हो जाता है। क्या कहोगे यार, ज़िंदगी तो ऐसे ही चलते रहेगी। अभी इस मज़े को थोड़ा साइड में रख लेते हैं और एक बढ़िया सा चैप्टर शुरू करते हैं जिससे कि और मज़ा आ जाए। तो इस चैप्टर का नाम है a letter to god. यार मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये भगवान को लेटर लिख रहा है तो भगवान का एड्रेस कौन सा दिया होगा। यदि मुझे वो एड्रेस पता चल जाता तो मैं वो सारे शिकायतें करता जो मेरे साथ मेरे टीचरों ने किया था। यार उनके डंडों से मेरे हाथ लाल हो गए थे। तो इस चैप्टर को जिस महाशय ने लिखा है उस महाशय का नाम है जी एल फ्लंटस। तो चलो इस मज़ेदार चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। यार चैप्टर का टाइटल ही मज़ेदार है तो चैप्टर तो मज़ेदार होगा ही। धरती में एक घाटी था। घाटी मतलब समझते हो भाई, दो पहाड़ों के बीच जो गड्ढा बना रहता है ना, उसी को घाटी कहते हैं। अच्छा, तो घाटी का जो ऊपर वाला भाग था ना, उस ऊपर वाला भाग में एक घर था। वो पूरे घाटी में सिर्फ एक ही घर था और उस घर में एक किसान रहता था। उस किसान का नाम था लेंचो। यार ये किसान ही है तो खेती तो करेगा ही, तो वहीं पर उसका खेती लगा हुआ था। यार लेंचो का घर इतना ऊंचाई में स्थित था जहाँ से कि कोई भी उसका खेती को देख सकता था और खेती के बगल में बह रही नदी को भी देख सकता था। लेंचो मक्के का खेती किया था। उसका खेती बहुत बढ़िया था, बहुत बढ़िया था। एक बौछार की कमी थी, उसके बाद उसका खेती हो जाता, मतलब उग जाता। एक बौछार मतलब एक बार बारिश आना चाहिए था, वो बारिश आएगा तो उसका खेती बढ़िया से हो जाएगा, उग जाएगा। लेंचो बारिश का बेसब्री से इंतजार कर रहा था। वो सुबह से नॉर्थ ईस्ट की तरफ देखता रहता, देखता रहता, बारिश कब आएगी, कब आएगी, कब आएगी। सुबह से शाम होने वाला था। लेंचो की पत्नी घर में खाना बनाने लगी, मतलब डिनर बनाने लगी, रात का खाना बनाने लगी। और खेत में लेंचो के बड़े बेटे काम कर रहे थे, छोटे बच्चे लोग वहीं पर घर के बगल में खेल रहे थे। बड़े लोग काम कर रहे हैं, छोटे लोग खेल रहे हैं और लेंचो की वाइफ खाना बना रही है। लेकिन यार लेंचो कोई काम नहीं कर रहा है, बस ये नॉर्थ ईस्ट के तरफ से बादलों का इंतजार कर रहा था। लेंचो अपने पत्नी से कहा कि मुझे लगता है आज बारिश होगी। लेंचो की पत्नी उसे रिप्लाई करती है कि हाँ, यदि भगवान चाहे तो बारिश हो भी सकती है।
यार तुम्हारे किताब में एक वर्ड है सुपर, उसका मतलब डिनर होता है ना, रात का खाना को ही सुपर कहते हैं। बच्चों की माँ बच्चों को बुलाती है कि खाना तैयार हो गया, आ जाओ खाने के लिए। देखो यार देखो, इसका खाना बन भी गया और अभी तक बारिश नहीं हुई। कब बारिश होगी? सब कोई खाना खाने के लिए घर के अंदर चले गए। घर के बाहर मीठी मीठी हवाएं चलने लगी। उस हवाओं से नॉर्थ ईस्ट की तरफ से बड़े बड़े पहाड़ जैसे बादल लेंचो की खेती की तरफ आने लगी और बौछार शुरू हो गई। वाह भाई वाह, लेंचो जो कहा था वो तो सच हो गया। लेंचो को पता चलता है कि बारिश हो रही है, वो तुरंत घर के बाहर आ जाता है। उसके घर के बाहर आने का तो खास कारण नहीं था, वो बस बारिश के बूंदों को फील करना चाहता था। वो चाहता था कि जिस बारिश के बूंदों को मैं बहुत दिन से इंतज़ार कर रहा हूँ वो एक बार अपने शरीर पर टच हो जाए। देखो यार देखो, ये बारिश में भीगने गया है और इसे कोई मना नहीं कर रहा है। एक दिन भी यदि हम लोग घर के बाहर बारिश में भीगने चले जाए ना, तो बारिश से तो पता नहीं, लेकिन माँ बाप के डंडों के बारिश से तो भीग ही जाएंगे। बारिश के बूंदे जब लेंचो के शरीर में टपकती है तो वो बोलता है कि ये बारिश का बूंद नहीं, ये तो सिक्के हैं सिक्के। बड़ा वाला बूंद दस सेंट का सिक्का है और छोटा वाला बूंद फाइव सेंट का सिक्का है, क्योंकि यार इस बारिश के बाद इसका फसल उग जाएगा। वो संतुष्ट भरी नज़रों से अपने फसल की तरफ देखता है। वो देखता है कि बारिश के बूंदों से उसकी फसल लहलहा रहे हैं। वो बहुत खुश था, लेकिन यार इसकी खुशी ज़्यादा देर तक नहीं टिकी। तुरंत बहुत जोर तूफान आने लगा और बहुत बड़ा बड़ा बादल आने लगी। उसके बाद जो हुआ उसे देखकर बेचारा किसान उदास हो गया। भाई स्नोफॉल होने लगा, ओले गिरने लगी। इसे देखकर लेंचो के बच्चे घर के बाहर आ गए और मोती चुनने लगे। मोती नहीं यार, बर्फ़ को चुनने लगे। मोती के जैसे दिखने वाले बर्फ़ को चुनने लगे। लेंचो सोच रहा था कि ये थोड़ा देर में ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये स्नोफॉल एक घंटे तक चला और सारा चीज़ बर्बाद हो गया। लेंचो अपने घर के बाहर आता है और देखता है कि जितना भी भेली था, वहाँ पर घाटी था, तो पूरा घाटी में बर्फ़ जम चुका है। ऐसा लग रहा है कि पूरा घाटी में नमक भर गया है। पेड़ के एक एक पत्ते झड़ गए और पेड़ पूरा भद्दा दिखने लगा। फूल के जितने भी पत्ते फूल थे सब झड़ गए। और जब उसने अपने खेती की ओर नज़र डाला तो देखा कि उसका पूरा खेती बर्बाद हो चुका है। वो अपने खेत के बीच में आकर बोलने लगा, अपने बच्चों से बोलने लगा कि यदि फसल में टिड्डे भी लग जाते हैं ना तो इतना बर्बाद नहीं करते जितना ये स्नोफॉल ने बर्बाद कर दिया। टिड्डा एक तरह का इंसेक्ट होता है भाई, यहाँ पर तुम्हें उसका फोटो दिख रहा होगा। अपनी बर्बादी को देखकर उसने एक पोयम बोला। यार वो पोयम को तो तुम अपने किताब में पढ़ सकते हो, मैं बस उस पोयम का अर्थ बता देता हूँ, उस पोयम का मीनिंग बता देता हूँ। यार बहुत दुख भरी पोयम है, सुन लो। आज का रात हमारे लिए काली रात है, काली रात मतलब बहुत दुख भरा रात है। हम लोग कितने मेहनत से दिन रात एक करके जिस फसल को एक छोटा सा बीज से इतना बड़ा फसल बनाया, वो फसल एक झटके में बर्बाद हो गया। हमारा सारा मेहनत मिट्टी में मिल गया। इस पूरे वैली में, इस पूरे घाटी में कोई हमें मदद करने वाला नहीं है। हम लोग पूरा साल भूखे रह जाएंगे। लेकिन फिर भी उसके दिल में एक आस थी, उसके दिल में विश्वास था कि उसे भगवान हेल्प करेंगे, गॉड हेल्प करेंगे। इतना विश्वास था कि वो भूखा नहीं मरेगा। कोई इतना मेहनत करके भूखा मर सकता है क्या? नहीं, नहीं, नहीं। वो अपने बच्चों को समझाता है कि निराश मत हो, हमारी मदद भगवान करेंगे। वो रात को रात भर भगवान की हेल्प के बारे में ही सोचता रहा, सोचता रहा। उसके दिमाग में एक ही बात चल रही थी, हेल्प फ्रॉम गॉड, भगवान से मदद। उसे पूरा विश्वास था कि हर आदमी के दिल के गहराइयों में भगवान होता है। यार वैसे भी लेंचो बहुत हार्ड वर्किंग फार्मर था। वो अपने खेत में जानवर की तरह काम करता था। जानवर की तरह मतलब उल्टा मत समझना, बहुत हार्ड वर्क करता था। <laughs> कहीं तुम उल्टा मत समझ लो। हार्ड वर्क करता था और वो पढ़ना लिखना भी जानता था। तो वो सोचा कि आने वाला संडे में मैं भगवान को एक लेटर लिखूंगा, जिस लेटर में मैं उन्हें बताऊंगा कि उसने उसे कैसे बर्बाद कर दिया, उसका दंड भरवाऊंगा, जो उसका खेती बर्बाद हुआ है उसका पूर्ति करवाऊंगा। और उसे पूरा विश्वास था कि भगवान उसकी बर्बादी का पूर्ति जरूर करेंगे, उसे हेल्प जरूर करेंगे। अब भाई वो लेटर लिखता है या फिर नहीं लिखता है, भगवान उसका हेल्प करते हैं या फिर नहीं करते हैं, ये तो हम जानेंगे नेक्स्ट पार्ट में। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा देना और अपने दोस्तों तक यह वीडियो को जरूर से शेयर कर देना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।